जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत बहुत स्वागत है आपका TeamNishtha पर। तो ये है आपका U P S C C A P F twenty twenty three का एक्चुअल पेपर। इस क्वेश्चन को अभी हम देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस को। एक्स और वाई दो डिजिट दो टू डिजिट प्राइम नंबर्स हैं और y is obtained from x by interchanging its digit, मतलब उसको रिवर्स करके जो है y two digit number बनाया गया है। और एक उसमें एक इंपॉर्टेंट चीज दी है, x माइनस वाई जो है कितना है, थर्टी सिक्स है। Then what is the value of x into y, ठीक है, x into Y की वैल्यू क्या होगी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसको समझते हैं। सबसे पहले तो प्राइम नंबर क्या होता है। प्राइम नंबर के दो ही फैक्टर्स होते हैं, एक तो जो खुद का नंबर है जैसे नाइनटीन है, ठीक है, प्राइम नंबर है, खुद से ही डिवाइड होगा या वन से डिवाइड होगा, ठीक है, इसके दो ही फैक्टर्स होंगे, खुद वो नंबर होगा और वन होगा। चलिए अब इसमें सबसे पहले तो ये समझते हैं कि जब भी ये टू डिजिट नंबर है ना, इसको लिखने का तरीका एक simple ten A plus B, ठीक है। मान लो अगर मेरे को थर्टी एट को लिखना है तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं ten into three plus eight, ठीक है, तो ये क्या हो गया ten into A plus B, ठीक है। तो इस तरीके से मैं इस नंबर को लिख सकता हूं। तो टेन ए प्लस बी हो गया, तो x कितना हो गया ten A plus B, y कितना हो जाएगा इसका उल्टा, तो टेन बी प्लस ए। अब इसमें अगर आप देखेंगे x माइनस वाई दिया है थर्टी सिक्स, ठीक है, x minus y thirty six दिया है, तो ten A plus B minus ten B plus A is equal to thirty six. अब इसको आप देखेंगे तो ये nine A minus nine B is equal to thirty six, nine common factor आ गया, तो ये हो गया A minus B is equal to four. अब देखो A minus B four है, अब यहां पर आपको एक ऐसा नंबर देखना है जो कि प्राइम नंबर भी हो और जिनके दो नंबर्स के बीच में एक फोर का डिफरेंस भी हो। अब अगर आप जब इसको कैलकुलेट करेंगे, अब ये लॉजिकली आपको फाइंड आउट करेंगे तो एक नंबर आपका क्या आएगा थर्टी सेवन, ठीक है, थर्टी सेवन। अब आप इसको कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, अब आप ऐसे सोचो कि टू डिजिट नंबर है, ठीक है, टू डिजिट नंबर है, तो अगर मैं इसमें इलेवन, ठीक है, then आपका थर्टीन, ये भी नहीं बन रहा, then fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, ठीक है, ये दोनों के बीच में छह का डिफरेंस है, चार का डिफरेंस नहीं है, ठीक है, then nineteen ये भी नहीं आ रहा, then आपका ट्वेंटी थ्री, ठीक है, then आपका twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight नहीं ट्वेंटी नाइन, ठीक है, ट्वेंटी नाइन में भी दोनों में छह का डिफरेंस है, then thirty one, ठीक है, then thirty this, ठीक है, थर्टी टू प्राइम नंबर नहीं है, thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, तो ये नंबर हो गया आपका thirty seven and seventy three, ठीक है, सेवेंटी थ्री। और इन दोनों को अगर आप माइनस करेंगे, seventy three minus thirty seven, तो आपका थर्टी सिक्स आ गया। अब आपको क्या करना है, thirty seven into seventy three को जो है आपको मल्टीप्लाई करना है। इसको मल्टीप्लाई करके आप आंसर जो है मेरे को कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखेंगे। Thirty seven into seventy three, इसमें से क्या आएगा answer, please write in the comment section box. Logic समझना है, ten A plus B, ten B plus A, दोनों को माइनस करेंगे तो आपको ए माइनस बी। ये एक बहुत ही स्टैंडर्ड तरीका है इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करने का। इसी से रिलेटेड मैं एक और क्वेश्चन आपको डिस्कस करूंगा जो कि इसी टेक्निक पे जो है आपका पूछा गया था UPSC CAPF twenty twenty three के पेपर में। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, जय हिंद, वंदे मातरम।